हेलो दोस्तों, सावित्री बैच में आपका स्वागत है। कैसे हो दोस्तों? हाउ द जोश, हाउ द जोश। यस दोस्तों, जोश हाई रहना चाहिए। आज हम करेंगे नेक के बारे में बात, boat neck, आई कट और वी कट। आज हम तीन नेक देखेंगे और कैसे उसको ड्रॉ करेंगे और कैसे हम सूट में जो हमने नाइन स्टिच सीखे हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। आज थोड़ा सा लिखेंगे, नोट लिखेंगे, पेन कॉपी जल्दी से जल्दी कर लीजिए ऑन। लेकिन काम करने से पहले हम लेंगे थोड़ा सा मोटिवेशन और आज फिर हम बात करेंगे एक सक्सेसफुल वुमेन के बारे में। आज हम बात करेंगे रूमा देवी, जो कि राजस्थान बाड़मेर की रहने वाली हैं। दोस्तों, उन्होंने गरीबी के कारण आठवीं कक्षा तक ही पढ़ाई की, क्योंकि बचपन में ही उनकी माताजी एक्सपायर हो चुकी थी और सत्रह साल की उम्र में उनकी शादी कर दी गई। जब वो सत्रह साल की उम्र में शादी करके वो गांव से तो एक गांव में ही उनकी शादी हो गई। दोस्तों, राजस्थान के उस एरिए में जब बरसात होती है तभी फसल होती है और उनके ससुराल वाले जब बरसात होती थी तभी फसल कर पाते थे, वरना आर्थिक तंगी बहुत ज़्यादा थी। रूमा देवी को काम करने के लिए घर से बाहर नहीं जाने दिया जाता था, क्योंकि लगभग ज़्यादा गांव में अब इतना नहीं है, पहले था, लेकिन ये बात ज़्यादा पुरानी भी नहीं है, यही दो हज़ार दस तक की बात होगी। कुछ गांव ऐसे जहां पर लेडीज को बाहर नहीं जाने दिया जाता और ना ही काम करने दिया जाता। लेकिन जब उन्होंने अपनी स्थिति बिगड़ती हुई देखी, उनको सिलाई कढ़ाई आती थी दोस्तों, अपनी दादी से पड़ोस में उन्होंने बचपन में ही सिलाई कढ़ाई सीखी, वो अपने खुद के सूट बनाती थी। तब उन्होंने सोचा, दिमाग लगाया, दो अपनी सहेलियों, दो लेडीज को उन्होंने तैयार किया सिलाई करने के लिए। पहले तो उन्होंने मना ही कर दिया, वो माने ही नहीं, क्योंकि कोई भी जेंट्स उनको अलो ही नहीं करता था बाहर काम करने के लिए। बड़ी मुश्किल से दो लेडीज मानी और उन तीनों ने मिलकर सिलाई का काम शुरू किया। दोस्तों, जो राजस्थान के रहने वाले हैं वो ज़रूर जानते होंगे और कमेंट में बताना भी। तो दोस्तों, उन तीन लेडीज ने सिलाई का काम शुरू किया। धीरे धीरे उनका ग्रुप बढ़ा, बढ़ने लगा और वो तीन से दस हो गई, दस लेडीज हो गई। जब वो दस लेडीज हो गई तो उन्होंने क्या किया, सौ सौ रुपये इकट्ठे कर कर एक सेकेंड हैंड मशीन खरीदी और अपना सिलाई मशीन और अपना काम बढ़ाने लगी। दोस्तों देखो, यहाँ पर भी हाथ की दस्तकारी ऊपर जा रही है, हाथ की दस्तकारी बढ़ते हुए नजर आ रही है।
तो दोस्तों फिर उन्होंने एक संस्था के सहयोग से काम मिलना शुरू हो गया और आज वो तीस हजार औरतों को काम दे रही है। दोस्तों उनके इस काम से प्रभावित होकर उनको काम मिलता गया, काम मिलता गया। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में उनको लेक्चर के लिए बुलाया गया। दोस्तों उनके नाम के आगे फैशन डिजाइनर लिखा गया। आठवीं कक्षा तक पढ़ी हुई हैं रूमा देवी, आठवीं कक्षा तक पढ़ी हुई हैं और उनके नाम के आगे फैशन डिजाइनर रूमा देवी लिखा गया और उनको लेक्चर के लिए बुलाया गया। वो अमेरिका, थाईलैंड, जर्मनी, सिंगापुर काफ़ी देशों में घूमी। तो देख लीजिए दोस्तों हाथ की दस्तकारी। अगर हम खुद से कुछ भी काम करने की ठान ले, दोस्तों मैं जिनकी कहानी बताती हूँ तो वो लोग जो ज़मीन से उठे हुए हैं, जो जीरो से शुरू हुए हैं। देखो कोई भी फैसिलिटी ना होने के कारण, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। एक गांव से आज उनको पूरा देश जानता है। दोस्तों हमें भी इसी तरह दूसरों की मदद करनी चाहिए। इसीलिए मैं आपको हर वीडियो में बोलती हूँ, सावित्री बैच के हर मेंबर का हाथ ऐसे होना चाहिए, किसी भी मेंबर का हाथ ऐसे नहीं होना चाहिए। आपको भी जब आप परफेक्ट हो जाओगे, धीरे-धीरे आप भी दूसरों को कोचिंग दोगे। जैसे मैं आपको कोचिंग दे रही हूँ, ऐसे आप भी औरों को सिखाओगे। पूरे देश में हमें हाथ की दस्तकारी को आगे बढ़ाना है और सब के काम आ सके, अच्छे माड़े बुरे टाइम में सबको इसका सहयोग मिल सके। तो दोस्तों उनसे इंस्पायर होकर अब चलते हैं हम अपने काम पर। आपका जोश भी पूरा हो गया और मेरा भी। अब चलते हैं अपने काम पर। जैसे कि हम सब चीज़ें ब्लॉक से ही शुरू करते हैं, क्योंकि अगर हमें प्रैक्टिस और परफेक्ट होना है, पहले हमें ब्लॉक में ही परफेक्ट होना है। तो दोस्तों ये ब्लॉक जो मैंने रेडी किया है, अब हम बनाएंगे I cut, V cut, boat neck. ये देखिए boat neck, अच्छा, boat neck के बारे में हर किसी की राय अलग-अलग होती है। मेरे बुटीक में काफ़ी boat neck बने हुए हैं। हर किसी का boat neck डालने का मन करता है, या कोई हेल्थी हो या कोई पतला हो, लेकिन boat neck होना कितना चाहिए और boat neck होता कैसे है? देखो, लगता है मुझे ज़्यादातर लोगों को पता होगा, बट फिर भी मैं आपसे बताती हूँ जो मैं बना रही हूँ, आप बताना कि मैं क्या बना रही हूँ। ये नज़र आ रहा है आपको दोस्तों? ये नज़र आ रहा है? कमेंट कीजिए ये क्या है। ये सबको पता है, ये नाव है, नाव। और नाव को ही हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बोट। बोट को ही तो हम नाव बोलते हैं ना। तो boat neck का आकार कैसा होता है? जैसा एक नाव का होता है। boat neck का आकार भी ऐसा ही होता है जैसा कि एक नाव का होता है। वो फ्रंट बैक से इक्वल होता है। boat neck फ्रंट नेक से इक्वल होता है। अच्छा, अब ये बड़ी समस्या होती है, किसको कितना सेट आएगा, कस्टमर बिल्कुल सेटिस्फाई नहीं होते। तो देखो दोस्तों, पहले हम boat neck क्या लेंगे, डीप लेंगे हम तीन इंच। ये हमने तीन इंच डीप नेक लिया है। ये चीज़ें नोट कीजिए प्लीज़, ये चीज़ें सब नोट कीजिए, काम आने वाली चीज़ें हैं। जो हम डीप रख रहे हैं नेक, वो हमने कितना रखा है? तीन इंच। तीन इंच हमने डीप रखा है और हमने इसको फोर फोर से मल्टीप्लाई किया है, चार गुना। ये तीन इंच हमने डीप रखा है, यानी कि गहरा। हमने जो नेक की गहराई रखी है वो कितनी रखी है दोस्तों? तीन इंच। तो हमने इससे चार गुना, तीन को चार से हमने मल्टीप्लाई किया, तीन को हमने चार से मल्टीप्लाई किया, कितना आ गया? बारह इंच। यानी कि चार गुना हम क्या लेंगे, इसकी विड्थ यानी कि चौड़ाई लेंगे। लंबाई तो हमारी ये हुई ना, जो लंबाई हुई हमारी ये हुई, तो अब हम क्या लेंगे, चौड़ाई। तो हम बीच में रखेंगे दोनों साइड, नाव इक्वल होती है ना। बारह इंच पे हमने लगाया है निशान।
नाव ऐसा तो नहीं होती कि इधर से कम उधर से ज़्यादा, इक्वल होती है, वरना वो तो डूबी जाएगी पानी में, तभी तो तैरेगी ना, वो इक्वल होगी, है ना। तो हमारे नाव की, नाव के शेप में boat neck बना रहे हैं। बोट का मतलब क्या होता है? नाव। ठीक है दोस्तों, अब हम boat neck, अब क्या करेंगे हम, अब हम नाम रखते हैं इनका ए बी सी। तो नोट कीजिए ए और सी पर हम डायगोनल लाइन लगाएंगे। ऐसे डॉट डॉट करके, और हम इसको कर्व में डालेंगे राउंड में। बी और सी को ये हुआ हमारा जो ओरिजिनल boat neck होता है तीन बाय बारह, यानी कि तीन, अगर हम डबल में कट करेंगे उसको, डीप में तीन, ऊपर करेंगे हम छः, तो ये हमारा थ्री बारह, यानी कि डीप हम थ्री इंच रखेंगे और ब्रॉड हम बारह इंच लेंगे। वो बैट, boat neck हुआ। इसमें कंधी बचेगी ही नहीं। कई बार तो जिनका शोल्डर कम होता है तो स्टार्ट ही उधर से हो जाती है। आर्म जो हम लगाते हैं ना, स्लीव्स, स्लीव्स बिल्कुल नेक से ही स्टार्ट हो जाती है boat neck में। ये boat neck होता है, बट ये कंफर्टेबल नहीं होता। हर इसको डेली वेज में नहीं डाल सकते, ये कुछ ड्रेसेस में ही अच्छा लगता है कि हमें बस रेडी होके ऐसे पार्टी में जाना है, उसमें ही अच्छा लगता है। कोई लेडीज हेल्थी, साइज हैवी, उसको सेट आ सकता है ये नेक, बट वैसे इसकी सेटिंग नहीं होती। तो दोस्तों कस्टमर ने आके तो बोल देना है कि boat neck बनाइए, और वो क्या बोलेंगे, मुझे ना थोड़ा नेक से नीचे चाहिए, और चाहिए भी उनको boat neck. अब boat neck तो डीप कम होता है, लेकिन हम उनको समझाएंगे फिर भी वो बोलेगी अरे नहीं मनीषा प्लीज़ यार मुझे थोड़ा नेक पे लगेगा, आप थोड़ा कम कर देना। तो फिर हम क्या करेंगे, हम लेंगे चार इंच, चार का लेंगे या साढ़े तीन का लेंगे, चार का लेंगे या साढ़े तीन का लेंगे।
और ब्रॉड कम लेंगे, ब्रॉड दोस्तों कम लेंगे। जैसे हमने इसका थ्री का चार गुना किया था तो हम थ्री का तीन गुना करेंगे। तीन का तीन गुना करेंगे हम कितना होगा, बस पहाड़ा पढ़ना है, तीन तीन नौ, तीन की टेबल करनी है बस, थ्री थ्री जा नाइन। तो हम क्या करेंगे फिर नाइन, साढ़े चार इधर और साढ़े चार इधर, नौ। जब हम ड्रॉ करेंगे दोस्तों फिर अच्छे से समझ में आएगा आपको। अभी आपको लग रहा है, जब ड्रॉ करेंगे फिर अच्छे से समझ में आएगा। तीन से ही मल्टीप्लाई किया ना तो हम तीन ही लेंगे। ये भी हमारा boat neck हुआ, लग तो ये भी बोट रही है ना, लग रही है ना, ये भी बोट लग रही है। तो इस तरह से हम, ये हमारा फ्रंट है और बैक भी हमारा इसी तरह से बनेगा कुछ, बैक भी हमारा इसी तरह से बनेगा। ये भी तो हम ऐसे भी boat neck बनाएंगे। बस हम कस्टमर से पूछेंगे कि डीप आप बताइए आपको कितना रखना है। ये हमने तीन इंच और ये ब्रॉड हो गया साढ़े नौ इंच, ठीक है, ये बारह इंच। ये चीज़ें हम कस्टमर से पूछ के करेंगे। जैसे मैं जो boat neck डालती हूँ तो मैं कितना डालती हूँ, दस तीन का, या साढ़े तीन ले लेती हूँ या दस चार भी ले लेती हूँ। मैं अपना boat neck ये ही डालती हूँ। मैंने मेरे बुटीक पर एक टाइम में इतना क्रेज चला था, करनाल के अंदर boat neck ही boat neck बने थे। मैंने किसी भी कस्टमर को ना नहीं बोली, जिसने जितना डीप बोला उतना उसका डीप बनाया, क्योंकि हर किसी का मन करता है ना, जब उसका मन है कि उसे बोट डालना है कि भाई आप खुश रहो, आप बोट ही डालिए। पर बनाते हैं कैसे, हम डीप बढ़ा देते हैं, ब्रॉड कम कर देते हैं, जैसे जैसे कस्टमर की डिमांड होती है, ठीक है ना। तो ये भी देखो शेप तो ये बस हमें याद रखना है कि boat neck ब्रॉड होता है और फ्रंट बैक इक्वल होता है, फ्रंट और बैक दोनों बराबर होते हैं boat neck में।
अगर किसी ने बोल दिया पाँच इंच का, पाँच इंच का देखे कैसा लगता है boat neck. पाँच का तो ज़्यादा हो जाएगा ना, चार इंच का देखते हैं। दस का करेंगे, चार बाय दस का। ये भी देखने में तो बोट लग रही है ना। ये कितने का है? दस बाय चार इंच का। ये ऊपर भी नहीं चढ़ेगा, कस्टमर का शौक भी पूरा हो जाएगा, उसको boat neck भी मिल जाएगा। तो boat neck में हमें बस ये चीज़ रखनी है, हम जितना भी लेंगे, जैसे हम डीप ज़्यादातर तीन इंच ही रखेंगे, उसको उतने से ही गुना कर देंगे, चार गुना लेना है या तीन गुना लेना है, वो चीज़ें हम, वो सब चीज़ें हम नाप के अकॉर्डिंग देखेंगे, बॉडी देखेंगे, कस्टमर का साइज देखेंगे, हैवी है कैसा है, तो वो सब चीज़ें हम नाप के अकॉर्डिंग देखेंगे। तो boat neck पे ये सब आपने नोट कर लिया, ये सब आप नोट कर लीजिए। boat neck के लिए हमें क्या-क्या करना होगा। जैसे ये हमने ब्लॉक बनाया हुआ है, ये हमारा थ्री इंच आ गया है और ये हमारा गया इधर सिक्स इंच। यही जाता है ना boat neck का शेप, यही जाता है ना आप लोगों का भी ये वाला। तो ये हमारा boat neck का शेप गया। अब मैं रफ कर देती हूँ। आगे हम करते हैं आई कट के बारे में बात। डन। अब हम बात करेंगे आई कट के बारे में। अब आई कट कैसे डालना है, ये हमारा आई कट होता है ना राउंड में, राउंड में आई कट होता है। और ये इसमें कितना होता है, point two five, point two five का इसमें अंदर स्पेस होता है, बिल्कुल कम नजर आता है ये, हल्का हल्का सा, उसको ही हम आई कट बोलते हैं। और ये राउंड नेक में जाता है। अब देखो आई कट किस में अच्छा लगेगा, क्या जो शॉर्ट नेक होते हैं उनमें आई कट अच्छा लगेगा? फ्रंट के अंदर नहीं, फ्रंट के अंदर नहीं अच्छा लगेगा। तो इसकी लेंथ कम से कम कितनी होनी चाहिए, छः इंच होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए, छः इंच। हाफ इंच हम लेंगे मार्जिन का। छः में हम कितना प्लस करेंगे, जीरो पॉइंट फाइव जीरो, यानी कि साढ़े छः। ये कितना बन गया है, साढ़े छः। तो नेक की लेंथ हम कितनी लेंगे, साढ़े छः। इसमें हम देखो ऊपर का राउंड नेक कितना निकालेंगे, वो आपके ऊपर है कि आपको आई कट कितना लंबा लेना है। आप तीन इंच रखोगे या चार इंच रखोगे, पर चार इंच बेस्ट रहता है, चार इंच बेस्ट रहता है। साढ़े तीन भी ओके लगेगा, साढ़े तीन लेते हैं। ये लेंगे हम साढ़े तीन इंच पर लेंगे हम नेक ऐसे, और एक सिलाई लगाएंगे हम ऐसे सीधी, बस सिलाई लगानी है ऐसे, इस तरह करके बस सिलाई लगानी है। जब बनाएंगे मशीन पर आपको बता, बताएंगे, फिर उसमें सीजर के साथ सिर्फ कट लगाना है, तब वो आई कट बनेगा। इसमें आई कट में हम एक बटन और लुप्पी भी लगा सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा लगता है। अच्छा, ये लुप्पी से मुझे याद आया, boat neck किसी को ज़्यादा डीप चाहिए और उसको चाहिए भी बोट, तो हम क्या कर सकते हैं, किसी को boat neck चाहिए, वो मैं भूल गई थी, मेरे माइंड से निकल गया तो मैं बता रही हूँ। तो हम क्या करेंगे, और चाहिए भी उनको डीप, तो हम क्या करेंगे, डीप छः इंच दे देंगे उनको। छः इंच कैसे देंगे, तीन इंच का तो हमने ये डीप रखा है और तीन इंच का हम उनको इस तरह का आई वो कट देंगे एक, आई कट ही बोलते हैं। हम इस तरह में कट डालेंगे एक उनको boat neck में। ये बड़ा प्यारा डिज़ाइन आता है, बहुत अच्छा डिज़ाइन लगता है ये। ये भी हम दे सकते हैं जिनको boat neck भी चाहिए और डीप भी चाहिए। तो ये बन तो छः इंच डीप गया ना, ये हमारा ऐसे बन गया। यहाँ पर हम एक बटन भी लगा सकते हैं, ये बटन लगा के हम इसको ऐसे, ये सब चीज़ें आगे आगे देखेंगे हम कैसे बनेगी। तो ये समझ में आया दोस्तों, आई कट हम कैसे लगाएंगे और कितना हम डीप रखेंगे। साढ़े छः इंच का, साढ़े छः इंच का हम कंप्लीट नेक रखेंगे आई कट, जो कि इस शेप में बनेगा। तो ये हम कुर्ती वगैरह में डालेंगे। दूसरा है हमारा V cut. V cut readymade kurti में ज़्यादातर आता है, जो पैच वाली आती है उनमें भी आता है। कुर्ता स्टाइल जो मैंने कुर्ती पर एक वीडियो भी डाली है उसमें भी मैंने ये वी कट डाला हुआ है, बड़ा प्यारा लुक लगता है। ये हम कैसे बनाएंगे दोस्तों, ये हम राउंड लेंगे और ऐसे वी कट डालेंगे। ये वी है ना, वी कट, ये वी कट है ना, ऐसे हम पहले राउंड लेंगे और फिर इसमें हम वी कट डालेंगे। अच्छा, इसको हम पाँच इंच भी कर सकते हैं। ये हमारा छः इंच पे साढ़े छः लेंगे, छः इंच, छः इंच पर ही अच्छा लगेगा। और इसको हम पाँच या साढ़े पाँच इंच भी ले सकते हैं, फाइव पॉइंट फाइव इंच। ये बड़ा प्यारा लगता है। तो अब हम जैसे दो कुर्ती बनाएंगे, ये देखो ये कुर्ता बनाया हमने। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा आई कट वाला कुर्ता रेडी है। अब हमने देखो इसमें क्या डाली हुई है, नीचे हमने डाली है इसमें लाइंस, क्योंकि ये प्लेन था तो यहाँ पर जैसे हमने स्पेस के बारे में पढ़ा है, स्पेस की फैशन डिजाइनिंग में कितनी वैल्यू है, तो आगे ये हमने लाइंस बनाई है। लाइंस कौन सी बनानी है, जो मैंने आपको नाइन पैच बनाने के लिए दिए हैं दोस्तों, उसमें जो हमने वर्टिकल लाइंस बनाई है वो दी है। तो हम क्या बनाएंगे इसमें, वर्टिकल लाइन बनाएंगे बस, और कुछ नहीं करना। जैसे मैंने डाला हुआ है, जैसे मैंने दोस्तों ये डाला हुआ है, ये मैंने ऊपर मशीन के ऊपर दो रीलो, दो रील को एक साथ नीडल में दो धागे चलाए हुए हैं वाइट रील के, और नीचे बॉबिन्स में एक धागा, और ये डिज़ाइन मैंने बनाया हुआ है। ये नज़र आ रहा है बाजुओं पे भी, स्लीव्स पे भी बनाया है, और ये बनाया, और बैक में भी मैंने ऐसे ही बनाया है, और पीछे भी मैंने क्या लगाई है, बाद में इनको अटैच करने के लिए लेस लगाई है। तो आपको समझ में आ रहा है, कुछ भी पॉइंट ऐसे ही नहीं है दोस्तों, हर एक पॉइंट की वैल्यू है हर डिज़ाइनिंग में, हर एक चीज़ की जो मैं आपको बता रही हूँ। तो देखो वो लाइंस कितनी अच्छी लग रही है। तो आप इस तरह लाइंस बनाओगे तो आप ऐसा भी कर सकते हो। ये देखो मेरे पास है हैंकर थ्रेड, जिसके पास ये अवेलेबल होगा बॉबिन में ये भर कर, या आप देख लेना ऊपर नीडल में भी आ सकता है। देखो एक्सपेरिमेंट तो करने चाहिए, और इससे भी हम बड़ा प्यारा सुंदर जो हमने नाइन पैच की स्टिच सीखी है उससे हम कितना प्यारा डिज़ाइन बना सकते हैं। हाथ से भी नहीं करना है दोस्तों, मशीन ही चलानी है। स्लीव्स पे भी बनाएंगे और ऐसे ही हम कुर्ते पर बॉर्डर बनाएंगे। जब हम बॉर्डर बनाएंगे तो हम क्या करेंगे, नीचे हम फ्यूजिंग पेपर इसके नीचे हम पेस्ट करेंगे, अलग फैब्रिक लेंगे, उसके ऊपर हम इस तरह की लाइंस बनाएंगे और वो हम शर्ट पर पेस्ट करेंगे। वो सब चीज़ें धीरे धीरे मैं आपको वन बाय वन एक एक चीज़ बताती रहूँगी। देखो उस टाइम आप सोचते हो कि मैम बोलते रहते हैं लाइंस लाइंस लाइंस, हर चीज़ लाइंस पर टिकी हुई है, पूरा फैशन पूरा डिज़ाइन लाइंस पर है। तो यहाँ पर आ गई है लाइंस। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, नेक्स्ट चलते हैं हम। ये आपको समझ में आ गया, हम कुछ भी डिज़ाइन बना सकते हैं क्योंकि एक डिज़ाइनर को परिधान में कुछ भी डिज़ाइन करने की पूरी स्वतंत्रता है और अपने डिज़ाइन को मार्केट के अंदर उतारने की पूरी पूर्णता रूप में स्वतंत्रता है, चाहे वो आठवीं पास है या फिर वो बीए ग्रेजुएशन है या फिर वो पीएचडी है, कुछ भी हो सकता है, बट उसे अपना डिज़ाइन मार्केट में उतारने की पूरी स्वतंत्रता है। तो इसीलिए हम एक्सपेरिमेंट करते रहेंगे। तो ये तो बात होगी हमारी आई कट पर और लाइंस पर। देखो जो एक स्केच हम रेडी करते हैं, अभी आपको थोड़ा सा ये अननेसेसरी चीज़ें शायद लग रही होगी, बट ये पॉइंट टू पॉइंट इम्पोर्टेंट है एक डिज़ाइनर बनने के लिए। हम जैसे भी हमें स्केच आता है हमें वैसा ही करना चाहिए। हम धीरे धीरे, मैं कोई आर्टिस्ट थोड़ी ना हूँ या मैं पेंटिंग थोड़ी ना बनाती हूँ, मैं भी बस ऐसे ही लाइनें लगाती हूँ और डिज़ाइन बनाती हूँ। कुछ भी सोचोगे, हमारे पास छः मीटर कपड़ा है, हमें अम्ब्रेला बनाना है, तब आपके माइंड में क्या कटिंग आएगी कि इस तरह बनाना है, या stitching आएगी कि हम ऐसे सिल रहे हैं, ऐसे आएगी? नो, आपको एक पिक्चर आएगी नज़र, फ्लेयर नज़र आएगा, अम्ब्रेला का फ्लेयर नज़र आएगा। तुरंत माइंड के अंदर आपको ये होगा कि यस, ये पिक्चर बनी हुई है फ्लेयर की। तो दोस्तों, फैशन डिजाइनिंग में स्केचिंग का एक महत्वपूर्ण योगदान है। हम इससे कस्टमर को अपनी तरफ प्रभावित कर सकते हैं और कस्टमर को उस डिज़ाइन के बारे में प्रॉपर समझा सकते हैं। आसपास जो भी देखते हैं हम उसको स्केच पर हम उतार सकते हैं और लाइंस का प्रयोग कर कर हम उस डिज़ाइन में जान डाल सकते हैं। तो नेक्स्ट चलते हैं। एक और मैंने ड्रेस रेडी की है, ये हमने सिंपल कुर्ता बनाया है और अब हम बना रहे हैं कोट सेट। ए लाइन में ये कोट सेट भी हो सकता है दोस्तों। आजकल कोट सेट कॉटन के भी कितने चले हुए हैं। कोट सेट समझते हो क्या होते हैं? जो टी शर्ट जितनी हमारी लेंथ होती है उतनी हम लेंथ रख लेते हैं, थोड़ी सी उससे तीन या चार इंच नीचे, और थोड़ा लूज, ना ज़्यादा लूज ना टाइट। स्टेट में हम पैंट की कटिंग की स्टेट लूज प्लाजो उसके नीचे लगा सकते हैं, उसी को हम कोट सेट बोलते हैं। और उसमें इतने प्यारे प्यारे डिजाइनिंग आती है। तो हम ए लाइन में भी बना सकते हैं, पेम्पलम में भी बना सकते हैं। तो ये जो हम कर रहे हैं, अभी हम वी कट डालेंगे। ये हम ए लाइन ज़्यादा नहीं लेंगे, वैसे तो ए लाइन काफ़ी होता है। ये पूरा ऐसे कोने निकले होते हैं ए लाइन के, बट हम हल्का ए लाइन लेंगे, यानी कि फ्लेयर कम लेंगे हम ए लाइन का। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम क्या करेंगे, लाइंस की हुई है हमने, कॉन्टूर ऑफ एज, यानी कि किनारे। समझ में आया? ये लाइंस का एक पार्ट है दोस्तों, जो हम लाइंस कर रहे हैं उसका एक पार्ट है। तो हम इसमें यही लाइंस उठाएंगे। इसमें हम इसका क्या आया था, जिगजैग, जिगजैग आया था ना इसका, तो कौन सी लाइन आई थी इसकी, ऐसे ही हम इसमें जिगजैग बनाएंगे। ये देखिए, हम ऐसे ही हम स्लीव्स पर भी इसमें जिगजैग बनाएंगे, जिगजैग बनाएंगे और ट्रायंगल। मैंने आपको एक मल्टी स्टिच दी थी, जो मैंने आपको एक मल्टी स्टिच दी थी उसमें बराबर बराबर ट्रायंगल मैंने आपको बनाने के लिए बोला था। तो हम क्या करेंगे, इसमें ट्रायंगल बनाएंगे। जो हमने स्टिच ली थी, स्टिच क्या हो गया हमारी इसमें ट्रायंगल, और एज क्या हो गया हमारा इसमें जिगजैग। किनारों पे होता है ना, एज का मतलब क्या होता है, किनारे, तो किनारों पे ही हो गया ना ये। हम किनारों पे बनाएंगे जिगजैग। हम इधर भी बना सकते हैं बट वो अच्छा नहीं लगेगा, हम ऐसे ही बनाएंगे और स्लीव्स पर बनाएंगे। और नेक कैसा बनाएंगे हम, देखो इसमें fashion of the sense, neck हम इसमें बनाएंगे राउंड और वी कट, राउंड में वी कट। अब हमने राउंड में इसमें वी कट डाला है, तो ये क्या, ये भी हमारा, तभी तो इसमें जिगजैग बना ना, समझ रहे हो ना दोस्तों, ये कुछ नजर आ रहा है, ये परफेक्ट आएगा इसमें, ये इसमें परफेक्ट आएगा। इसमें आई कट है, यानी कि वर्टिकल हॉरिजॉन्टल लाइंस दोनों है इसमें। और इसमें देखो वी कट इसमें आया है ऊपर, और नीचे हम इसमें ट्रायंगल और एज वाला पैटर्न यूज करेंगे। तो हम ऐसे ड्रेसेस बना सकते हैं। और boat neck में मैंने आपको बताया ही हुआ है। हम कुछ भी ड्रेस आजकल चली हुई है ना, जो एक तरफ से लॉन्ग होती है एक तरफ से शॉर्ट होती है, तो हम कुछ भी इस तरह की ड्रेस डिज़ाइन कर सकते हैं। इसमें तो हम ऐसे ही boat neck बनाएंगे। और ऐसे एक आई कट डालेंगे।
तो ये चीज़ें समझ में आई, ये नेक के बारे में था मेरा। और कल हम इसकी करेंगे नेक की कटिंग और stitching. आज मेरा पूरा थ्योरी समझाने का मतलब ये था कि आपको बिल्कुल फिट हो जाए। देखो stitching तो आप कर ही रहे हो दोस्तों, बट एक प्रोफेशनल टेक्निकल तरीके से करना। कल हम नेक बनाएंगे, कटिंग भी करेंगे और स्टिच भी करते हैं। दोस्तों जो नए आए हैं वो वीडियो वन से देखे, वन और टू स्टार्टिंग से क्लासेस लगाए। और जो वीडियो में नए हैं चैनल को भी साथ साथ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि उनके पास नोटिफिकेशन ऑन हो सके और मेरी जो भी क्लासेस शुरू होती है उनके पास पहुंच सके। आपका होमवर्क तो बनता है ना, तो आप करके लाओगे टेक्सचर। टेक्सचर यानी कि बनावट। देखो इसमें आपका फायदा है, इस बहाने आप नोट को ऐसे ऐसे देखोगे कि टेक्सचर के बारे में क्या बताया था, आप उसके बारे में खोजोगे और जानोगे, जो कि आप कभी नहीं भूलोगे। तो मुझे होमवर्क आप दोगे टेक्सचर में, एक या दो लाइन में लिख के दोगे मुझे टेक्सचर के बारे में, यानी कि बनावट, हिंदी में बनावट, हिंदी इंग्लिश कोई सी भी लैंग्वेज में दीजिए, ठीक है। तो आप ये होमवर्क कीजिए और इसकी प्रैक्टिस कीजिए और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।